परफ्यूम के शौकीन लोग ये खबर देखकर परफ्यूम से दूर भाग सकते हैं। ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि परफ्यूम की बोतल में पेशाब भरकर बेचने का मामला सामने आया है और उन बोतल के दाम जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। इतना महंगा परफ्यूम होता है जिसे खरीदने के बाद इंसान को परफ्यूम का महक खराब भी अगर लगता है तो वो समझेगा कि महंगा परफ्यूम है, ऐसे में महंगे परफ्यूम का स्मेल ऐसा ही होता होगा। लेकिन जब आपको सच पता चलेगा तो आपका माथा चकरा जाएगा। परफ्यूम के शौकीन लोगों के लिए ये खबर बेहद ही ज़रूरी है ताकि अगली बार आप जब भी बाजार जाएं या फिर ऑनलाइन शॉपिंग भी करें तो दाम के अकॉर्डिंग अगर आप परफ्यूम बाजार से लेते हैं तो अपनी इस आदत को बदल दीजिए, क्योंकि अब दाम तो पेशाब के भी महंगे हो गए हैं और इसे ब्रांडेड परफ्यूम की बोतल में अब भरकर बेचा भी जा रहा है, जिसका पर्दाफाश हुआ है। तो बताते हैं आपको क्या है पूरी खबर। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। अगर आप भी परफ्यूम के बिना नहीं रह पाते हैं और ब्रांडेड परफ्यूम खरीद कर लगाते हैं तो फिर आपके लिए बड़ी खबर है। अब कोई भी परफ्यूम लेने से पहले उसकी जांच कर ले, क्योंकि बाजारों में महंगे महंगे परफ्यूम के नाम पर यूरिन बेचा जा रहा है, जिसका पर्दाफाश होते ही लोगों के होश उड़ गए हैं। पुलिस ने एक ऐसे परफ्यूम बनाने वाले कारोबारी को पकड़ा है जो गलत तरीके से परफ्यूम बनाता था और उसे धड़ल्ले से बाजारों में बेचा भी करता था। गलत तरीके से किसी भी काम को अंजाम देने वाले लोग ये नहीं समझ पाते कि उनकी इस गलत आदत की वजह से सामने वाले को कितनी ज़्यादा तकलीफ हो सकती है, कितने परेशानियों का उन्हें सामना करना पड़ सकता है। गैर कानूनी तरीके से बनाने वाली चीज़ की वजह से किसी की जान भी जा सकती है। अब चाहे वो बिहार में बन रही नकली और जहरीली शराब हो या फिर नकली परफ्यूम जिसकी बात अभी हम कर रहे हैं। ज़्यादा पैसे कमाने के चक्कर में लोग बाकी लोगों की ज़िंदगी से खिलवाड़ करने लग जाते हैं और अब ये बात आम सी हो गई है। ऐसा ही मामला सामने आया है इंग्लैंड से, जहां पुलिस ने कुछ कारोबारियों को इसलिए गिरफ्तार किया है क्योंकि वो नकली परफ्यूम बाजारों में बेच रहे थे, लोगों की सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे थे। परफ्यूम के नाम पर उसमें इंसानों का पेशाब मिलाकर लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा था और खूब प्रॉफिट कमाया जा रहा था, जिसका पर्दाफाश अब पुलिस ने कर दिया है। एक रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि लंदन पुलिस ने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्राइम यूनिट के साथ मिलकर दो जगह पर वहां छापा मारा और उसके बाद वहां से करीब 400 नकली परफ्यूम की बोतल को जब्त किया गया है। देखने में ये बोतल एकदम असली परफ्यूम की तरह आपको नजर आएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि उसके अंदर क्या भरा हुआ है। आपको ऐसा लगेगा कि अगर बोतल असली परफ्यूम की तरह है तो उसके अंदर जो भी कुछ है वो असली होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अंदर केमिकल और पेशाब भरा हुआ मिला है, जहरीले पदार्थ भी मिले हैं। पुलिस के द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक नकली परफ्यूम भी एकदम असली परफ्यूम की बोतल की तरह नजर आया, लेकिन जब उसको लैब टेस्ट करवाया गया है तो सच सामने आया तो पुलिस भी हैरान रह गई।
और ये बात पता चली है कि उस बोतल में कई जहरीले केमिकल और इंसानी पेशाब मिलाकर बाजारों में उसे महंगे दामों में बेचा जा रहा था। ऐसे परफ्यूम लगाने पर इंसानों के शरीर में इन्फेक्शन हो सकते हैं, कई ऐसे एलर्जी हो सकती हैं जिससे उनकी जान जा सकती है, जलन और भी कई तरह की ऐसी परिस्थिति आ सकती है जिसमें कि लोगों को अस्पताल में भर्ती होना पड़ेगा। बाकी पुलिस इस मामले में जांच कर रही है और आगे जो भी अपडेट आएगी वो साझा करेगी। तब तक आपको हम बता दें कि ये मामला तो फिलहाल लंदन का है, लेकिन आपको हमने इसीलिए बताया क्योंकि अगर लंदन में ऐसा परफ्यूम मिल रहा है तो ऐसे मामले यहाँ भी हो सकते हैं, इसलिए आपको सावधान रहना है। बाजार में अगर आप कुछ भी खरीदने जाएं तो सावधानी बरतें, क्योंकि दिन ब दिन ये सब मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। ऐसे में पैसे के साथ साथ आपके शरीर को भी नुकसान पहुंचेगा, इसीलिए ध्यान दें। परफ्यूम हो या फिर कोई भी कॉस्मेटिक की चीज़ें खरीदनी हो या फिर कोई भी चीज़ आपको लेना हो, उसे अच्छे तरीके से पहले चेक कर ले, जांचने के बाद ही उस पर पैसे खर्च कर कीजिए। बाकी अब आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में इस पूरी खबर को लेकर बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहे जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।